राम राम जी। मैं फिर से एक नए प्रसंग के साथ आई हूँ, जिसके अंदर करुणा है, जिसके अंदर एक संत की करुणा है और जो कि वो चाहता तो अपने जो इच्छा पूर्ति कर सकता था, लेकिन उसने वो ना करके एक जीव को बचाया। तो इसमें जो गुरु राम एकनाथ जी थे, वो एक बार गंगा से जल भरकर रामेश्वरम तक चढ़ाने जा रहे थे शिव जी के ऊपर। लेकिन जब वो रामेश्वरम के बिल्कुल पास में पहुँच चुके, तभी उन्होंने देखा कि एक गधा जो है वो प्यास से तड़प रहा है और उसको पानी की कुछ बूंदें चाहिए, नहीं तो वो मर जाएगा। तो अब उन्होंने उनसे देखा नहीं गया गधे का ये जो परेशानी थी, जो उसकी विपदा थी, वो उनसे नहीं देखी गई और उन्होंने कहा नहीं, मैं तो अब इस गधे को ही पानी पिलाऊँगा क्योंकि नहीं तो ये मर जाएगा और मैं ऐसा नहीं चाहता कि कोई मेरे सामने आ, उस चीज़ से मरे जो मेरे पास है, क्योंकि जल मेरे पास है और मैं अगर इसको जल पिला दूँगा तो ये जिन जीवित हो जाएगा, मतलब ये बच जाएगा। तो उन्होंने बड़े प्यार से गधे का सर अपनी गोद में रखा और सारा का सारा जल गधे को पिला दिया। जबकि उनके शिष्यों ने कहा, महात्मा गुरुजी बिल्कुल पास में है रामेश्वरम, आप चल के जल वहाँ पे चढ़ा दीजिए। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और उस गधे को सारा पानी पिला दिया और गधा एकदम से ठीक हो गया। और उसी टाइम गधे ने शिव जी का रूप ले लिया और शिव ने कहा कि मैं ये तो सिर्फ आपकी परीक्षा ले रहा था, ये देखना चाहता था कि इतने पास आने पर अपने जो आपका काम कर, मतलब जो आप चाहते थे उसके बिल्कुल करीब थे, लेकिन आपने वहाँ पे जल चढ़ाना ज़रूरी नहीं समझा, बजाय इस जीव की मदद करने के लिए आपने ये कर्म कर्तव्य किया, कर्तव्य पालन किया। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगी, आप चाहे मंदिर में दिया जलाए ना जलाए, आप चाहे पूजा पाठ करें ना करें, लेकिन दीन दुखियों की, जीवों की ज़रूर मदद करें। Thank you.